हाई फ्रेंग्स मैं हूँ मानेव विलकम टो मूवी शूवी क्या हाल चालें अभी मैंने कल्यान राम की एक मूवी एंबिकुस का वह देखा ट्रेलर टीजर वह बहुत बढ़िया लगा है क्यों बढ़िया लगा वह बात करेंगे क्योंकि यह जो मूवी है इसके अंदर कुछ नया कॉंसेप्ट है यहाँ पर मार धार तो आपको देखने को मिलेगी मिलेगी आपको वर दो टॉप आक्शन देखने को मिलेगा मिलेगा ठीक है वो सब ठीक है लेकिन कुछ नया पन भी है इसके अंदर यहाँ पर आपको एक तो कौन किसका दुश्मन है, कौन किसके पीछे पड़ा हुआ है, काफी ज़्यादा confusion crate होने वाली है, अभी आपने एक मूवी देगी थी circus, उसके अंदर भी इसे डॉपल कैंगलर की कहानी थी, लेकिन उसके अंदर रहता भेल गया था थोड़ा सा, लेकिन ये जो मूवी है, इसके अंदर कुछ different concept लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि कुछ जादा meaningful ये होगी, थोड़ा सा जो over the top चीजे हैं, उसको थोड़ा सा अगर control करके रखेंगे, तो इसमें अभी acting भी कल्यान राम की थोड़ी सी मैचौर लग रही है, तो ये कह सकते हैं कि जब ये थेटर्स के अंदर आईगी, और से पहले trailer आएगा तो काफी impactful होना चाहिए, हलाकि teaser भी ठीक ठाक length का है, आप इसको trailer की तरह ही treat कर सकते हैं, तो मुझे इंट्रस्टिंग लगा है, कुछ different concept लगा, काफी time तक हम ये बोगते रहते हैं कि अगर आपको थोड़ा सा हवाई action भी करना है, तो उसके लिए कुछ justified आपको content भी चाहिए होगा, differentiated सा, तो वो मिरको यहाँ पर दिखा, क्योंकि अभी कल जब मैंने एक teaser trailer का reaction करा था, वीरा तो वो मेरको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था, क्योंकि वो तो बिल्कुल gravity defining हो गया था, और उसके अंदर कुछ logic नहीं था, सिरफ डायलोग मारो, बंदे वड़ाओ, सिरफ वो ही था, इसके अंदर कुछ different लग रहा है, कुछ different करने की कोशिश लग रही है, इसके अ it out of day, it's a different concept, when it is looking different, it is looking promising